गति सौ शब्द प्रति मिनट। डिक्टेशन शुरू होगा पाँच सेकंड बाद। Ready, start. बहुचर्चित भारत जोड़ो यात्रा के दौरान शनिवार को हुई कांग्रेस नेता राहुल गांधी की प्रेस कॉन्फ्रेंस पर वैसे तो कई वजहों से सबकी नजरें थीं, लेकिन जो सबसे बड़ी बात इससे निकली वह थी देश के एक बड़े उद्योगपति गौतम अडानी के राजस्थान में निवेश के फैसले पर आई उनकी टिप्पणी। प्रेस कॉन्फ्रेंस के आखिर में हुए एक सवाल पर पार्टी के मीडिया सलाहकार जयराम रमेश की आपत्तियों को दरकिनार करते हुए राहुल गांधी ने उसका जवाब दिया और साफ किया कि उद्योगपति अडानी के राजस्थान में निवेश करने या गहलोत सरकार के उसका स्वागत करने में कुछ भी गलत नहीं है। उन्होंने कहा कि कोई भी मुख्यमंत्री अपने राज्य में साठ हजार करोड़ रुपये का निवेश ठुकरा नहीं सकता, उसे ठुकराना भी नहीं चाहिए। ध्यान रहे, अब तक राहुल गांधी प्रधानमंत्री मोदी का दोस्त बताते हुए देश के जिन दो सबसे बड़े उद्योगपतियों की नाम लेकर आलोचना करते रहे हैं, उनमें एक गौतम अडानी भी हैं। ऐसे में यह सवाल स्वाभाविक था कि अगर बीजेपी सरकार किसी उद्योगपति से कहीं निवेश कराती है तो वह गलत और कांग्रेस सरकार कराती है तो वह सही कैसे हो सकता है। राहुल गांधी का इस पर कहना है कि न तो वह कॉरपोरेट विरोधी हैं और न किसी उद्योगपति का कहीं निवेश करना गलत मानते हैं। उनकी आपत्ति तो राजनीतिक ताकत का इस्तेमाल करते हुए कुछ उद्योगपतियों को एकाधिकार स्थापित करने का मौका देने पर है। उनकी सफाई कितनी संतोषजनक है, यह एक अलग सवाल है। लेकिन इस प्रकरण का एक महत्वपूर्ण सकारात्मक पक्ष भी है, जिसे नियमित राजनीतिक तू-तू मैं-मैं के बीच नज़रअंदाज कर देना ठीक नहीं होगा। भारतीय राजनीति की एक विशेषता रही है कि चुनावी मुकाबलों और वोट बैंक की खींचतान के बीच भी विदेश नीति, सेना और बिजनेस जैसे क्षेत्रों को इससे अलग रखा जाता रहा है। अपने देश की इंडस्ट्री ने भी हमेशा इसका ख्याल रखा है कि नीतिगत मुद्दों पर अपनी राय रखते हुए भी वह चुनावी लड़ाई से सुरक्षित दूरी बनाए रखे। पिछले कुछ वर्षों में पहली बार वह दूरी समाप्त होती नजर आई। राहुल गांधी किसी प्रमुख राजनीतिक दल के ऐसे पहले नेता बने जिन्होंने नाम लेकर कुछ उद्योगपतियों की सरकार से करीबी बताते हुए उनकी खुली आलोचना शुरू की। इससे उद्योग और राजनीति के बीच की सीमा धुंधली हो रही थी, जिससे दीर्घकालिक नुकसान का खतरा पैदा हो रहा था। खुद कांग्रेस की भी छवि उद्योग विरोधी पार्टी की बन रही थी। राहुल गांधी के इस स्पष्टीकरण के बाद अब कांग्रेस की यह जिम्मेदारी होगी कि वह राजनीतिक विरोधियों पर हमला करते हुए या चुनावी आरोप-प्रत्यारोप में उलझाते हुए फिर से लाइन क्रॉस करती हुई न दिखने लग जाए। पारंपरिक युद्ध के जिस स्वरूप को हम परमाणु प्रतिरोध, न्यूक्लियर डिटरेंस की बदौलत समाप्त मान चुके थे, वह लौट आया है। रूस, यूक्रेन और मध्य एशिया से लेकर भारत की चीन से लगती उत्तरी सीमा तक ऐसे युद्ध की आशंकाएं बिल्कुल स्पष्ट हैं। चुनौती यह है कि खुद को इस स्थिति का सामना करने के लिए तैयार किया जाए और जहां तक संभव हो इससे फायदा उठाने की भी कोशिश की जाए। भारत के संदर्भ में बात करें तो पाकिस्तान के खिलाफ उरी सर्जिकल स्ट्राइक, लद्दाख में चीन की गतिविधियां और गलवान में हुई भिड़ंत सब इसी पारंपरिक युद्ध के आसार की ओर संकेत करती है। भारत को इसके लिए खुद को तैयार करना होगा। हालांकि नए चीफ ऑफ डिफेंस सीडीएस की नियुक्ति के बाद पुनर्मूल्यांकन की इस प्रक्रिया के नई गति पकड़ने की अपेक्षा है, लेकिन एक राजनीतिक निर्णयकर्ता के नज़रिए से उपलब्ध सैन्य विकल्पों पर गंभीरता से विचार करने का भी यह सही मौका है, ताकि उसके बाद प्राथमिकताएं तय करके संसाधन आवंटित किए जा सके। इस लिहाज से कुछ पहलू गौर करने लायक हैं। दुश्मन से फिजिकली उलझे बिना तेजी से युद्ध चलाकर लक्ष्य हासिल करने की अवधारणा अब ज़्यादा प्रासंगिक हो गई है। इसमें अपने सैनिकों को दुश्मन की सीमा में भेजे बगैर सैन्य हमलों के जरिए विरोधी देश का भारी नुकसान करने पर जोर होता है। सैनिकों के हताहत होने या उनके दुश्मनों के कब्जे में आने पर राजनीतिक नुकसान व जनमत के भी प्रतिकूल होने का खतरा रहता है। एक लोकतांत्रिक देश होने के नाते भारत के लिए बेहतर यही होगा कि नॉन कॉन्टैक्ट वॉरफेयर, खासकर मिसाइल और ड्रोन में सैन्य संभावनाओं के विस्तार की संभावना खंगाली जाए। मिसाइल के मोर्चे पर सेना के अधीन एक समर्पित मिसाइल फोर्स बनाने के संबंध में तत्काल फैसला करने की ज़रूरत है। इससे राजनीतिक तौर पर वह लचीलापन हासिल होगा जो एयरफोर्स नहीं दे सकता। वजह यह है कि उसमें पायलटों के जान गंवाने या दुश्मनों के कब्जे में फंसने का खतरा हमेशा बना रहता है। हालांकि फाइटर एयरक्राफ्ट बेहद कारगर और प्रभावी वेपन सिस्टम है, लेकिन भारत के मामले में वह एक हाई रिस्क पॉलिटिकल चॉइस कहलाएगा। पाकिस्तान को एफ सिक्सटीन विमानों के लिए मेंटेनेंस पैकेज देने के सवाल पर अमेरिका से हाल में हुई तनातनी उस कड़वे अतीत की याद दिलाती है, जब इन विमानों की पहली खेप दक्षिण एशिया पहुंची थी और इनकी काट के लिए भारत को फ्रांस से मिराज दो हज़ार लेना पड़ा था। आज भारत-अमेरिकी रिश्ते अलग हैं।
इसका फ़ायदा उठाते हुए भारत सरकार को अमेरिका से मिलने वाली सबसे अच्छी ड्रोन टेक्नोलॉजी हासिल करने पर ज़रूर विचार करना चाहिए। कोई नहीं जानता कि एफ सिक्सटीन की ही तरह पाकिस्तान की झोली में कब क्या आ गिरेगा। मिसाइल और ड्रोन ऐसे हथियार हैं जिनके ज़रिए दो विरोधी देशों के बीच संपूर्ण सामरिक अस्थिरता को बिगाड़े बगैर लड़ाई शुरू की जा सकती है। इसीलिए यह और भी ज़रूरी है कि भारत अपने मौजूदा मिसाइल संसाधन को सुव्यवस्थित करे और सर्वश्रेष्ठ ड्रोन टेक्नोलॉजी हासिल करे, ताकि इसके लोकतांत्रिक राजनीतिक नेतृत्व के पास विश्वसनीय विकल्प उपलब्ध रहें। स्टॉप।